क्लास ट्वेल्व के Bihar Board के बच्चों का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इस गैस पेपर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसमें हम लोग integration के ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम को सॉल्व करने जा रहे हैं। और जैसा मैं आप लोगों को बता दूं कि पिछले वीडियो, दो वीडियो के माध्यम से हम लोग इस integration में 55 नंबर तक के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देख चुके थे। Integration में 55 नंबर तक के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देख चुके थे। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 56 से लेकर और इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 75 तक का सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। तो बच्चों, मैं आप लोगों को ये बता दूं कि आप चाहे Bihar Board के हो या झारखंड बोर्ड के हो या सीबीएसई बोर्ड के हो, किसी भी बोर्ड के हो, अगर क्लास ट्वेल्व का maths अगर आप बनाते हैं, पढ़ते हैं, तो सबके लिए maths का रूल प्रॉब्लम सेम ही होता है। अगर आप इसको देखते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ज़रूर फ़ायदा पहुंचाएगा, यानी कि अगर आप Bihar Board के अलावे किसी बोर्ड से हैं तो भी आपको यह फ़ायदा करेगा। तो आइए अब हम लोग शुरू करते हैं। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक जानकारी दे दूं कि अगर आप आर एस अग्रवाल बुक से सारे integration को बनाना चाहते हैं, integration के प्रॉब्लम को, हर एक एक्सरसाइज के प्रॉब्लम को आप बनाना चाहते हैं, तो इसमें हर एक एक्सरसाइज के लिए मेरा डिटेल में वीडियो इसी चैनल पर अवेलेबल है। आप हर एक एक्सरसाइज के प्रॉब्लम को घर बैठे सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56 को। तो 56 में जैसा कि दिया गया है, integration sec square x by cosec square x dx दिया गया है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सेक एक्स को one by cos square x लिख सकते हैं और यह जो कॉसेक स्क्वायर एक्स है, हालांकि इसको one by sine square x लिखेंगे और यह साइन स्क्वायर एक्स जो है ऊपर चला जाएगा और बाय वन हो जाएगा और यह डी एक्स। तो इस तरह से हमको यहाँ पर मिल जाता है sine square x by cos square x, जो कि tan square x d x होता है। और इसको देखिए, याद कीजिए, आप पढ़े होंगे कि tan square x d x को हम लोग लिख सकते हैं sec square x minus one और यह डी एक्स लिख सकते हैं। अब सेक स्क्वायर एक्स का जो integration होता है वो टेन एक्स होता है, वन के लिए integration माइनस एक्स हो जाएगा। अब प्लस के या सी हम इसमें ऐड कर देंगे तो हमको मिलता है tan x minus x plus k, जो कि ऑप्शन सी में हमको नज़र आ रहा है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 57, तो 57 में जैसा कि आप देख सकते हैं integration sine x d x है, ये डायरेक्ट फार्मूला पर ही आधारित है। तो इसका integration माइनस क्या होता है, कॉस एक्स होता है और इसके साथ हम लोग कांस्टेंट के या सी ऐड कर देंगे तो ये जो ऑप्शन है आपको मिलता है ए में मिलता है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 58। तो 58 जैसा कि आप देख सकते हैं 58 नंबर ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, और इसमें हमको सॉल्व करना है किसको 58 में कि integration 0 से लेकर पाई बाय फोर और उसके बाद यहाँ पर tan square theta d theta दिया गया है। तो टेन स्क्वायर को हमेशा आप जो है sec square theta minus one करके लिखिए और इसके बाद integration का लिमिट जो है जीरो से लेकर पाई बाय फोर तक। सेक स्क्वायर एक्स का जो integration होता है ये आपका टेन थीटा होता है, अब माइनस वन के लिए थीटा हो गया और यह आपका जीरो से लेकर पाई बाय फोर तक। तो पहले पाई बाय फोर अगर यहाँ रखते हैं तो टेन पाई बाय फोर यानी टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन होता है और यहाँ पर पाई बाय फोर आपका हो गया। अब फिर उसके बाद जीरो डिग्री पर इसका मान जीरो होता है और थीटा जगह, थीटा के जगह पर भी जीरो रखेंगे तो जीरो होगा। तो इस तरह से ये आपका निकल गया one minus pi by four निकल गया। अब ये ऑप्शन जो है आपका 58 में कहाँ देखने को मिलता है, ए में। तो यहाँ का इसके लिए सही आंसर आपका ए हो जाएगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 59। तो क्वेश्चन नंबर 59 में आपका दिया गया है integration 0 से लेकर पाई बाय टू और यहाँ पर sine square x d x दिया गया है। तो साइन स्क्वायर एक्स को आप क्या लिख सकते हैं, याद कीजिए formula two sine square x equal to one minus cos two x आपका होता है। ये पढ़े होंगे आप क्लास 11 में ही। और यहाँ से टू हट गया तो इसमें डिवाइड हो गया टू, तो इसको हम लोग लिख देते हैं one minus cos two x by two. तो बाय टू को हम लोग बाहर कर लेते हैं तो वन बाय टू आपका बाहर आ जाता है और यह जीरो से लेकर पाई बाय टू तक होता है, डी एक्स इसके साथ तो लगा ही दीजिए। अब वन बाय टू, अब वन का जो integration होता है ये आपका एक्स होता है और साइन कॉस टू एक्स के लिए हम लोग लिख सकते हैं sine two x by two लिख सकते हैं। चूँकि एक्स का जो भी कोफिशिएंट होता है उससे हम इसको डिवाइड कर देते हैं और इसका वैल्यू जीरो से लेकर पाई बाय टू के बीच हो गया। अब यहाँ पर वन बाय टू रखिए, पाई बाय टू यहाँ एक्स के जगह पे रख दीजिए और जैसे यहाँ पाई बाय टू रखते हैं तो साइन पाई बचता है और ये साइन पाई का जो वैल्यू होता है आपका जीरो डिग्री होता है। अब फिर माइनस रखेंगे, यहाँ जीरो यहाँ जीरो तो ये जीरो जीरो ही हो जाएगा और आपको मिल जाता है यह आपका पाई बाय फोर मिल जाता है। चूँकि ये पार्ट भी आपका जीरो हो गया, इधर तो जीरो है ही, तो यहाँ पर पाई बाय फोर मिलता है। तो इसका सही ऑप्शन जो है हमको देखने को मिल रहा है ए में देखने को मिल रहा है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी यहाँ से हम लोग सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में हमारा दिया गया है integration वन से लेकर फोर तक, है ना, और डी एक्स बाय एक्स दिया गया है। हम जान रहे हैं कि डी एक्स बाय एक्स जो है डायरेक्ट फार्मूला पर आधारित है, जिसका integration जो होता है लॉग एक्स होता है। लॉग एक्स का जो लिमिटिंग वैल्यू है वन से लेकर फोर तक, तो हम एक बार लॉग फोर लिखेंगे और माइनस लॉग वन लिखेंगे। अब देखिए लॉग वन का जो वैल्यू होता है वह जीरो होता है, तो इसीलिए लॉग यहाँ पर सिर्फ फोर बच जाता है। अब लॉग फोर जो है आप कहाँ पर देखने को मिल रहा है आपका, यहाँ पर ए में देखने को तो नहीं मिल रहा है, पी में देखने को मिल रहा है, लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ी सी गलती की है। यहाँ लिमिटिंग वैल्यू आपका टू है, हमने उतार लिया है वन। तो ऐसा करते हैं, अगर इसको टू कर देते हैं और इसको भी टू कर देते हैं तो यहाँ भी आपका टू हो जाता है। तो अब इसका रूप चेंज हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा लॉग फोर बाय टू, यानी कि लॉग आपका यह टू हो जाएगा। तो अब लॉग टू जो है आपको यहाँ पर मिल रहा है, ए में देखने को मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, गलती से ही दोनों बात को समझ गए होंगे आप लोग। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 61, तो 61 में हमारा x पर power three by two d x दिया गया है। तो रूल हमारा कहता है कि x पर जो भी पावर होता है उसमें वन ऐड कर देते हैं और फिर वही पावर्स जो है आपका नीचे आकर डिवाइड हो जाता है, अब प्लस के कर देते हैं। Three by two plus one करेंगे हम लोग तो x पर पावर फाइव बाय टू आएगा। और नीचे में भी जो फाइव बाय टू आता है इसको सॉल्व करने के बाद तो फाइव बाय टू इस तरह से लिखा जाएगा, टू आपका ऊपर चला जाएगा, अब प्लस के हो गया। अब यहाँ पर देख लीजिए टू बाय फाइव एक्स पर पावर फाइव बाय टू, तो ये चीज़ हमको मिल रहा है ऑप्शन बी में देखने को। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग यह समझ रहे होंगे। उसके बाद हमारा 62 नंबर, तो 62 नंबर में माइनस पाई बाय टू से लेकर पाई बाय टू तक है ये आपका, और यहाँ पर sine square x d x है। तो बच्चों ये जो चीज़ है आपका, यहाँ पर यह इवेन फंक्शन है। इवेन फंक्शन का चर्चा हमने पिछले वीडियो में आप लोगों के लिए किया था और इस तरह के बहुत सारे फंक्शन भी हम लोग बनाए थे। और यहाँ याद कीजिए, अगर माइनस ए से लेकर ए तक किसी फंक्शन का integration होता है तो इसको हम लोग किसी स्थिति में जीरो भी लिखते हैं और एक स्थिति में टू इंटू जीरो से लेकर ए तक और यहाँ एफ एक्स डी एक्स लिखते हैं। और ये चीज़ लिखते हैं हम इवन के कंडीशन में, इवन फंक्शन, और ये आपका ऑड फंक्शन। तो इवन फंक्शन कब होता है, जब हम एफ एक्स को अगर साइन स्क्वायर एक्स लिए हुए हैं और यहाँ पर माइनस एक्स रख दें तो यह आपका साइन स्क्वायर एक्स ही आता है, यानी कि यह एफ एक्स के बराबर है, यानी एफ माइनस एक्स रखने से एफ एक्स में ही आ जाता है, तो ये आपका इवन फंक्शन होता है। इसको हम जो है इंटीग्रेशन जीरो से लेकर पाई बाय टू लिख सकते हैं, टू मल्टीप्लाई करेंगे शुरू में और sine square x d x लिख देंगे। अब देखिए pi by two sine square x d x के लिए हम लोग अभी तुरंत इंटीग्रेशन निकाले हुए हैं, यहाँ पर आप 59 में देख सकते हैं। तो 59 में हमने यहाँ पर निकाला है पाई जीरो से लेकर पाई बाय टू तक हो तो इसका इंटीग्रेशन जो होता है यह पाई बाय फोर होता है। तो इसका भी इंटीग्रेशन जो है आपका पाई बाय फोर हो जाएगा, two into pi by four हो जाएगा और यह कट के जो है पाई बाय टू आता है। लेकिन यहाँ पर आपका ऑप्शन जो दिया गया है ए नंबर जो कि जीरो दिया गया है, संभवतः यह गलत है। इसका करेक्ट आंसर जो होगा ये पाई बाय टू होगा। अगर यहाँ पर आपका साइन क्यूब एक्स होता है ना, यहाँ पर क्या होता integration minus pi by two से लेकर पाई बाय टू तक साइन क्यूब एक्स अगर होता तब ये आपका जीरो हो जाता, यानी कि ऑड पावर होता तो ये आपका जीरो हो जाता। तो इसीलिए आप लोग अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या यह आप को समझ में आया कि नहीं, या इसका कोई और भी ऑप्शन है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 63, तो क्वेश्चन नंबर 63 में इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर है आपका, e to the power x का क्यूब दिया गया है, डी एक्स दिया गया है। तो वेरी सिंपल, इसमें जैसे आप पुट करेंगे x पर पावर क्यूब को z या t put करेंगे तो ये आपका डिफरेंशिएट करते हैं। यहाँ पर इस जगह हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं। तो ये चीज़ होता है थ्री इंटू एक्स का square d x equal to d t होता है, और x का स्क्वायर डी एक्स को x का स्क्वायर डी एक्स को हम डी टी बाय थ्री लिख सकते हैं। अब ये इंटीग्रेशन जो है चेंज होके क्या हो जाता है, integration x square d x के बदले में हम डी टी लिख सकते हैं। अब बाय थ्री, थ्री को हम बाहर, वन बाय थ्री को हम बाहर कर दिए, e to the power x cube है तो e to the power t हो गया, तो one by three into e to the power t का integration e to the power t ही होता है, यानी कि यह one by three e to the power t का वैल्यू हम लोग एक्स क्यूब यहाँ पर रख देते हैं, तो one by three e to the power x पर पावर थ्री, ये ऑप्शन हमको देखने को मिलता है कि इसमें बी में देखने को मिलता है, तो बी हमारा सही आंसर हो जाएगा।
इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 64, तो 64 में देखिए दिया गया है integration root under one plus cos two x दिया गया है डी एक्स। तो भैया ये आप याद कीजिए, क्लास 11 में इस तरह का फॉर्मूला पढ़े होंगे कि इसको हम लोग one plus cos two x को हम लोग टू कॉस स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं और यहाँ पर हो गया डी एक्स। तो ये टू रूट में है तो रूट टू बाहर चला आया, कॉस स्क्वायर एक्स है तो सिर्फ cos square cos x d x बचा, रूट भी हटा तो स्क्वायर भी हटा। कॉस एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो सिर्फ साइन एक्स होता है। अब प्लस के तो हम डालेंगे ही, अब ढूंढ लेंगे रूट टू साइन एक्स, अब प्लस के हमारा किस ऑप्शन में मिल रहा है, ये ऑप्शन आपका बी में मिल रहा है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 65, तो 65 में हमारा दिया गया है x e to the power x by x plus one का होल स्क्वायर और ये डी एक्स दिया गया है। तो यहाँ पर याद रखिए जहाँ e to the power x के साथ कोई फंक्शन आ जाए तो आप चले जाइए इंटीग्रेशन बाय पार्ट में। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट में हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े थे, e to the power x f x function रहे और इसका डेरिवेटिव रहे तो इसके लिए जो इंटीग्रेशन होता है e to the power x f x होता है, अब प्लस के होता है। तो ठीक उसी तरह से जहाँ भी आपको e to the power x के साथ x का कोई फंक्शन रहे तो इस पर आने का चांस बनता है ज़्यादा। तो अब देखिए क्या करते हैं हम लोग, ये जो e to the power x है इसको रहने दिए, x plus one लिख दिए और एक बार माइनस वन कर दिए। क्या किए तो मिला हमको x ही, x में एक बार प्लस वन कर दिए माइनस वन कर दिए तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, और यहाँ x plus one का होल स्क्वायर रहने दिए और ये आपका dx रहा। अब देखिए e to the power x तो लिखेंगे ही, x plus one by x plus one का होल स्क्वायर एक बार इससे डिवाइड हो जाएगा और एक बार one by x plus one का होल स्क्वायर इससे डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है आपका एक ये कट गया, तो यहाँ पर फंक्शन जो है आपका one by x plus one हुआ ये फंक्शन। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट अगर करेंगे तो minus one by x plus one का होल स्क्वायर आएगा, है ना। इस तरह का प्रॉब्लम आप लोग बहुत सारा बना लिए होंगे। तो ये आ गया, तो ये हमारा आ गया किस पर, इसी फॉर्मूले पर आधारित हो गया, यह यह इसी फॉर्मूले पर आधारित हो गया। तो इस फॉर्मूला के अनुसार से e to the power x into one by x plus one जो है इसका इंटीग्रल वैल्यू हो जाएगा, प्लस के कर देंगे। अब ये चीज़ हम ढूंढेंगे भैया कहाँ हमको देखने को मिलता है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा सी में देखने को मिलेगा, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 66, तो 66 में integration d x by a square plus x का स्क्वायर है। तो ये आपका स्पेशल इंटीग्रेशन का एक फॉर्मूला है, है ना, स्पेशल इंटीग्रेशन का एक फॉर्मूला है और इसमें इसका integration one by a tan inverse x by a plus k होता है या सी होता है। और इस चीज़ को देखिए, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, सी में देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए ए में ए बाय एक्स कर दिया है और सी में आपका एक्स बाय ए है, तो एक्स बाय ए जहाँ रहेगा उसी में टिक लगाएंगे। अब यहाँ पर ये नहीं कीजिएगा कि हड़बड़ में यहाँ गड़बड़ कर दीजिएगा, देखने में दोनों एक ही तरह का लग रहा है, थोड़ा सा अंतर है इस दोनों में, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 67, तो 67 में आप देख सकते हैं इंटीग्रेशन दिया गया है अल्फा से बीटा तक और यह आपका फाई एक्स डी एक्स दिया। अब फिर उसके बाद इसका इंटीग्रेशन बीटा से लेकर अल्फा तक और यह फाई एक्स और यह डी एक्स दिया। आप इंटीग्रेशन के प्रॉपर्टी में पढ़े होंगे कि अगर हम लिमिटिंग वैल्यू जो है नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे कर देते हैं, जैसे ये बीटा है, बीटा को ऊपर कर दिए, अल्फा है, अल्फा को नीचे कर दिए, तो इसका साइन चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है, साइन चेंज हो जाता है। तो चेंज हो जाता है तो यहाँ देखिए एगो प्लस में हो गया, एगो माइनस में हो गया, दोनों कट गया, बराबर क्या हो गया आपका, जीरो हो गया। तो यानी कि 67 का करेक्ट ऑप्शन जो है डी हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर, अ, 68, तो 68 में हम देख रहे हैं क्या कि इंटीग्रेशन 0 से लेकर 1 तक दिया गया है x dx के लिए। तो यहाँ पर x का integration x square by two, अब यहाँ लिमिटिंग वैल्यू जो है 0 से लेकर 1 तक, 1 को रखेंगे तो वन बाय टू, वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर बाय टू और जीरो का स्क्वायर बाय टू, जिसको हम लोग वन बाय टू ही लिखेंगे। अब वन बाय टू हम ढूंढ लेते हैं, कहाँ है भैया, डी में है, तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 69 में देखिए integration e to the power x by x दिया गया है और यहाँ पर दिया गया one plus x log x दिया गया है और यहाँ जो ई पीछे बीच में लटक रहा है ना, इसको देख के घबराइएगा नहीं, है ना, ये बेस है आपका, और बेस तो अगर नहीं भी लिखा रहता है फिर भी हम लोग समझते हैं कि बेस इस कुछ ना कुछ होता ही है, या तो ई होता है या तो टेन होता है।
तो यहाँ पर ये इंटीग्रेशन दिया गया है, इसको देखिए e to the power x को बाहर में रहने दीजिए, x को अंदर ले जाइए तो वन बाय एक्स हो गया। और यहाँ पर x by log x by x जैसे हो जाएगा तो सिर्फ log x आपका बच जाएगा। अब यहाँ पर याद कीजिए कि यह log x को अगर फंक्शन मानते हैं हम लोग तो log x का डेरिवेटिव जो होता है वन बाय एक्स होता है और e to the power x हो गया, तो यह जो है आपका किस फॉर्म पे आ गया, integration e to the power x integration कोई फंक्शन हो गया और इस फंक्शन का डेरिवेटिव हो गया, दोनों प्लस में है तो इसको हम लोग e to the power x f x लिखते हैं, अब प्लस के लिख देते हैं, है ना। तो ठीक उसी तरह से इसको भी हम लोग क्या लिखेंगे, e to the power x तो लिखेंगे ही और log x आ जाएगा। यहाँ एफ एक्स के जगह पर log x काम कर रहा है और इसका डेरिवेटिव log x का डेरिवेटिव वन बाय एक्स यानी डिफ्रेंशिएशन वन बाय एक्स होता है, इसीलिए e to the power x into log x plus k हो जाएगा। अब ये ऑप्शन जो है आपको 69 के किस में मिल रहा है, बी में मिल रहा है देखने को, तो यही बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 70, तो 70 में आपका दिया गया है e to the power two log sec x d x दिया गया है, है ना। अब देखिए लॉग का एगो प्रॉपर्टी का यूज किया गया है इसमें, इसको हम लोग ई लॉग सेक एक्स पर का स्क्वायर लिख सकते हैं और ई और लॉग जो होता है एक दूसरे को कैंसिल कर देता है, तो इससे आपको मिल जाएगा सिर्फ sec square x d x मिल जाएगा, है ना। याद रखिए कोई भी नंबर है आपका ए, इसके साथ e to the power log a लिख दीजिए तो यह ए ही हो जाता है, एक तरह का ये फॉर्मूला होता है आपका, है ना। यानी मान लीजिए x है आपका, ई भी और लॉग भी अगर लगा दीजिए लॉग x, तो इसका वैल्यू x ही होता है, है ना। ये भी आपका एक तरह का फॉर्मूला हो गया। तो ठीक उसी तरह से यहाँ sec x, sec square x था तो सिर्फ ई और लॉग कैंसिल हो गया, सेक स्क्वायर एक्स आ गया। सेक स्क्वायर एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो टेन एक्स होता है। अब प्लस के तो हम लिखेंगे ही, तो tan x plus k question number seventy में हमारा बी में देखने को मिल रहा है।
इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 71, तो चलिए 71 को थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पर 71, तो 71 में हमारा दिया गया है integration cot square x d x दिया गया है। तो भैया cot square x d x को हम लोग क्या लिखते हैं, यह cosec square x minus one d x लिख सकते हैं। और हम लोग जानते हैं कि कॉसेक स्क्वायर एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो आपका माइनस कॉट एक्स होता है। अब फिर x का इंटीग्रेशन x हो गया, अब प्लस के कर दिए। अब ये चीज़ हमको देखने को मिल रहा है किस में, इस b में देखने को मिल रहा है, तो b इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 72 है। तो 72 में देखिए दिया गया है इंटीग्रेशन माइनस टू से लेकर टू तक mod of x by x d x दिया गया है। तो ये मॉड एक्स जो है क्या कह रहा है कि भैया इसका जो वैल्यू है हमेशा पॉजिटिव में ही होगा। अब देखिए, अब मेरी इच्छा है कि इसको मॉड से बाहर कर दें। क्या कर दें, इसको मॉड से बाहर कर दें। तो मॉड से बाहर करेंगे तो मॉड का जो इफेक्ट है वो तो हमको दिखना चाहिए ना इसमें। तो इसके लिए क्या करते हैं कि अगर यह x को माइनस में रखें और इसके साथ माइनस वाला जो वैल्यू हम लोग लें, कहाँ किसका वैल्यू लें, माइनस वाला वैल्यू लें, तो माइनस इसके साथ आता है तो ये प्लस में बन जाएगा, चूँकि यहाँ एक माइनस पहले से है। माइनस का कोई भी वैल्यू उठा के x के जगह पे रखिए और माइनस पहले से है तो दो गो माइनस मिला तो प्लस हो गया, यानी कि यह मॉड x में आ गया, यानी कि यह पॉजिटिव हो गया आपका। क्या हो गया भैया, इधर से पॉजिटिव हो गया। और यहाँ पर अगर हम जीरो से लेकर टू तक का वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू रखते हैं और ये ऑलरेडी पॉजिटिव है तो दोनों पॉजिटिव मिलकर क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो जैसा कि यह मॉड कह रहा है कि हमेशा हमको पॉजिटिव वैल्यू चाहिए, तो पॉजिटिव का क्राइटेरिया फुलफिल हो जा रहा है मॉड को हटाने से, अगर इस तरह से हम लोग करते हैं तो। इसलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, माइनस टू से लेकर जीरो तक लिखेंगे, अब minus x by x d x लिख देंगे। अब फिर उसके बाद यह जीरो से लेकर टू तक लिखेंगे, यहाँ पर x by x d x लिख देंगे। अब ये x ये x cut गया, इसमें एक माइनस हमको बाहर मिल गया और इसका इंटीग्रेशन जो है x हो जाएगा माइनस टू से लेकर जीरो तक। अब फिर उसके बाद इसका भी इंटीग्रेशन x हो जाएगा यह जीरो से लेकर टू तक।
अब जीरो इसमें रखेंगे तो जीरो होगा, अब फिर माइनस टू इसमें रखेंगे तो माइनस टू, और इसके पहले हमारा एक माइनस है, अब फिर प्लस लिखिए, यहाँ पर हम टू रखेंगे माइनस जीरो। अब यहाँ पर देखिए माइनस माइनस मिलके तो पहले प्लस हुआ, फिर एक माइनस के चलते माइनस टू हो गया, अब फिर यहाँ प्लस टू है, दोनों कट के बर्बाद हो गया, हो गया आपका जीरो। तो जीरो हमारा ऑप्शन देखने को मिल रहा है सी में, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 73, तो 73 भी कुछ उसी तरह का प्रॉब्लम है हमारा। 73 में इंटीग्रेशन माइनस वन से लेकर वन तक है और यहाँ पर मॉड एक्स डी एक्स दिया गया है। अगर माइनस एक्स लेते हैं तो इसका इंटीग्रल लिमिट जो है माइनस वन से जीरो तक होता है। अब फिर उसके बाद अगर हम यहाँ पर प्लस एक्स लेते हैं तो इसका इंटीग्रल लिमिटिंग वैल्यू जो है जीरो से लेकर वन तक होता है। अब देखिए माइनस एक्स का जो इंटीग्रेशन है एक्स स्क्वायर बाय टू हो जाएगा और इसका लिमिटिंग वैल्यू माइनस वन से लेकर जीरो तक। अब फिर इसका integration x square by two होगा और यह वैल्यू जीरो से लेकर कहाँ तक, वन तक। अब इसको आप लिख सकते हैं जीरो का square by two minus minus one का स्क्वायर बाय टू लिख सकते हैं। अब फिर प्लस लिखिए वन का square by two minus zero हो गया और यहाँ जीरो, तो यहाँ पर आपका माइनस माइनस मिलके प्लस वन बाय टू हो जाता है और यहाँ भी वन बाय टू होता है, दोनों मिलकर आपका वन बन जाता है। वन हम देख रहे हैं कहाँ पे है, बी में है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, तो सेवेंटी फोर में हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस वन है और नीचे में x minus one d x दिया गया है। तो भैया इसको आप जो है a square minus b square का फॉर्मूला याद कीजिए, a plus b a minus b लिखते हैं ना, उसी तरह से x square minus one square को हम लोग एक बार एक्स प्लस वन लिखेंगे, एक बार एक्स माइनस वन लिखेंगे और नीचे में x minus one d x है आपका, और यहाँ पर x minus one x minus one cut गया तो बच गया क्या x plus one d x. तो x का integration x square by two होता है और वन का इंटीग्रेशन x होता है। अब प्लस के तो हम करेंगे ही, अब ढूंढेंगे भैया ये हमको कहाँ पे मिल रहा है देखने को, ये चीज़ मिल रहा है हमको बी में देखने को, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 75, तो क्वेश्चन नंबर 75 में हम लोग डिफिनिट इंटीग्रेशन का प्रॉपर्टी लगाएंगे। यहाँ पर जीरो से लेकर पाई बाय टू तक है और लॉग यह आपका क्या है टेन एक्स दिया गया है, डी एक्स दिया गया है। तो अगर इसको हम लोग आई मान लेते हैं तो इसी आई को हम लोग जीरो से लेकर पाई बाय टू तक लिख सकते हैं। और इसमें क्या कर सकते हैं, जहाँ पर हमको x दिख रहा है वहाँ 90 माइनस एक्स लिख सकते हैं, यानी कि यही ना है 90 आपका, यानी कि pi by two minus x लिख सकते हैं, या 90 माइनस एक्स लिखिए, बात बराबर ही है। तो टेन नाइन्टी माइनस एक्स यानी tan nine pi by two minus x को हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉट एक्स लिख सकते हैं। तो लॉग कॉट एक्स हो गया और ये आपका क्या हो गया, डी एक्स हो गया, integration जीरो से लेकर पाई बाय टू तक। अब इसको और इसको ऐड कर दीजिए, तो दोनों को ऐड करेंगे तो टू आई हो जाएगा, integration जीरो से लेकर पाई बाय टू तक हुआ। इससे हमको मिला लॉग टेन ए मिला, टेन एक्स मिला, और इससे हमको मिला लॉग कॉट एक्स मिला। अब दोनों को एक साथ मिला दीजिए लॉगरिथमिक रूल से, तो ये आपका log tan x into cot x हो जाएगा और ये आपका डी एक्स हो गया, और integration जीरो से लेकर पाई बाय टू तक हो गया यह आपका। अब याद कीजिए आप कि tan x into cot x equal to one होता है, और इसके पहले लॉग है, लॉग वन का जो वैल्यू होता है वो आपका जीरो होता है। क्या होता है भैया, जीरो होता है। तो जीरो का integration जो है आपका कांस्टेंट आता है। अब इसका लिमिटिंग वैल्यू कुछ भी हो, इसका वैल्यू तो हमको क्या आने वाला है, जीरो ही आने वाला है। तो इस तरह से इसका करेक्ट आंसर जो है क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो हैं इतना तक Objective क्वेश्चन को समझ गए होंगे, और इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इस क्वेश्चन के साथ 76 और उनके बाद के प्रॉब्लम के साथ। तो जय हिंद, जय भारत।